हमारे साथ जुड़े रहने के लिए gyan tube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही इस बेल आइकन को दबाना मत भूलिए। क्या आपका भी WhatsApp से कुछ भी download नहीं हो रहा है? क्या आप जानना चाहते हैं कि WhatsApp से डाउनलोड प्रॉब्लम को हम कैसे ठीक कर सकते हैं? तो फिर इस वीडियो को देखते रहिए। हेलो नमस्ते, मेरा नाम है सनोज। तो चलिए इसे देखने के लिए चलते हैं हम अपने फ़ोन पे। सो, यहाँ पे अब हम अपने फ़ोन पे हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे WhatsApp को ओपन किया हुआ है। सबसे पहले आप अपने फ़ोन में WhatsApp को ओपन कर लीजिए और यहाँ क्या प्रॉब्लम आ रहा है कि हमारे जो फ़ोन है उसमें कुछ भी download नहीं हो रहा है WhatsApp में। जैसा कि यहाँ पे मैं आपको एक चैट ओपन करके दिखाता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं एक फ़ोटो और एक ऑडियो मैसेज आया हुआ है। यहाँ पे मैं जब इस पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे ये नचते रहता है लेकिन download नहीं होता है। नीचे वाला भी क्लिक कर लेते हैं। सो देख सकते हैं ये डाउनलोडिंग नहीं होगा। कितना भी मैं कोशिश करूँ ये download होता ही नहीं है। ये नचते नचते में एक बार ऊपर में एक पॉपअप सा मैसेज दे देगा, देख सकते हैं download failed. तो यहाँ पे हमारा download नहीं हो रहा है। अब यहाँ पे क्या करना है, इसे कैसे सॉल्व करना है, उसी को हम देखने वाले हैं। तो सबसे पहले तो आप WhatsApp से बाहर आइए और यहाँ पे मैं आपको दो तीन स्टेप्स बताने वाला हूँ जिसे आपको Follow करना है, उसके बाद आपका ठीक हो जाएगा। तो इसके लिए सबसे पहले तो आपको ऊपर से स्लाइड करना है और यहाँ पे आपको चेक करना है कि आपका जो इंटरनेट कनेक्शन है वो प्रॉपर आ रहा है कि नहीं। यहाँ पे मैंने इंटरनेट कनेक्शन को ऑन किया हुआ है, मेरा नेटवर्क भी आ रहा है, लेकिन फिर भी यहाँ पे आपको एक बार एयरप्लेन मोड को ऑन करना है और उसके बाद इसे ऑफ करेंगे और इंटरनेट कनेक्शन को आपको अब ऑन कर लेना है। और अब आपको चेक करना है WhatsApp में जाके कि अब आपका डाउनलोडिंग स्टार्ट हो रहा है कि नहीं हो रहा है। अगर फिर भी नहीं हो रहा है तो अब आपको क्या करना है, अब आपको जाना है सेटिंग्स पे। सेटिंग्स पे जाएंगे और उसके बाद यहाँ पे आपको नीचे जाना है थोड़ा सा। यहाँ पे थोड़ा सा नीचे जाएंगे तो यहाँ पे आपको मिलेगा ऐप मैनेजमेंट, यहाँ पे आपको क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पे आपको मिलेगा ऐप लिस्ट, यहाँ पे क्लिक कीजिए और उसके बाद यहाँ पे आपको ये टू डॉट दिख रहा है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है और शो सिस्टम पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको ऊपर में सर्च करना है डाउनलोड, डाउनलोड मैनेजर यहाँ पे आप देख सकते हैं आ गया है नीचे। तो डाउनलोड मैनेजर आपको खोज के इस पे आपको एक बार क्लिक करना है और यहाँ से आपको एक बार फोर्स स्टॉप पे क्लिक करना है। फोर्स स्टॉप करेंगे और फिर यहाँ से आप बैक आइए और अब यहाँ पे आपको टाइप करना है WhatsApp. WhatsApp यहाँ पे आप देख सकते हैं WhatsApp आ गया है। तो WhatsApp पे आपको एक बार क्लिक करना है और इसे भी आपको फोर्स स्टॉप पे क्लिक करना है। फोर्स स्टॉप करेंगे यहाँ से और अब ये फोर्स स्टॉप हो गया है। फोर्स स्टॉप करने से क्या होता है कि इसका जो बैकग्राउंड प्रोसेस होता है वो किल हो जाता है और जो लैग हो रहा होता है या फिर अटक जाता है हमारा WhatsApp, वो हमारा यहाँ से ठीक हो जाता है। तो अब यहाँ से हम बैक आएंगे और अब आपको चेक करना है WhatsApp में जाके कि अब आपका download हो रहा है कि नहीं। अगर फिर भी नहीं हो रहा है तो एक स्टेप आपको और करना है, उसके बाद ये ठीक हो जाएगा। यहाँ से आपको जाना है सेटिंग पे सॉरी, यहाँ से सेटिंग पे नहीं जाना है, यहाँ से आपको जाना है WhatsApp पे। WhatsApp ढूंढ लेना है और इस पर लॉन्ग प्रेस करना है और उसके बाद ऐप इन्फो पे जाएंगे और यहाँ पे आपको मिलेगा डाटा यूजेज सेटिंग्स डिटेल्स, यहाँ पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको चेक करना है कि ये जो दो सेटिंग है, डिसेबल मोबाइल डाटा और डिसेबल वाईफाई, ये दोनों आपका ऑफ रहना चाहिए, ये ऑन नहीं रहना चाहिए। ये दोनों आपको चेक कर लेना है कि ये ऑफ है या ऑन है, तो इसे ऑफ कर लीजिए अगर ये ऑन है तो। दोनों को मैंने ऑफ कर दिया है। और उसके बाद अब यहाँ से हम बाहर आते हैं और अब हम जाके देखते हैं WhatsApp में हमारा डाउनलोड हो रहा है कि नहीं। तो WhatsApp खोलते हैं, यहाँ से हम डाउनलोड करने की कोशिश करते हैं, तो इस पर क्लिक करते हैं और ये देखिए डाउनलोड हो गया। इस पर भी क्लिक कर लेते हैं और ये भी अब डाउनलोडिंग हमारा हो जाएगा। सो देख सकते हैं ये भी हमारा डाउनलोड हो गया है। तो इस तरह से हमारा जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो चुका है। अगर आपका फिर भी डाउनलोड नहीं होता है तो अब आपको करना है एक बार अपने फ़ोन को रीस्टार्ट और उसके बाद आपका जितना भी प्रॉब्लम होगा वो सॉल्व हो जाएगा, आपका जो डाउनलोड प्रॉब्लम है वो ठीक हो जाएगा। तो इसी तरह से आप अपने WhatsApp के डाउनलोड प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं।